सौ सालों के बाद भी जाना जाएगा, ये प्रोटेस्ट हुआ था और आठ के थूरू इस अपनी बात कही गई थी, इसलिए हम ये लिख रहे हैं, आप ये साध्डा हक, आप रोक नहीं सकते हमें अपनी बात कहने से, आप हमारा मुव बंद करें हम अपना ब्रस चलाएंगे, हम रुकेंगे नहीं नमर आठ पिखरे है अभी, पुलीस एंटर दे कैंपस, रभिवार को पुलीस की बरबरता, इंसाइट द लाइपरी, जब तक दुनिया में लड़ने की जरूरत बाकी है, ये एक तरह से सब को रिमाइंड कराता है, के चाहे कितनी भी देर लगे, कितना भी मुश्किल हो, but we have to keep resisting, and हम लड़ते रहेंगे जब तक जरूरत बाकी है. हम लोग शुबह आराउंड दस बज़े हाँ पर आ जाते हैं, सब मतीर लेके, then we make the paints, and we start drawing, and जैसे जैसे लोग आते रहते हैं, they start joining us. मैं को प्रफेशनल नहीं हूँ हूँ, मैं help कर रहा हूँ, अभी हम लोग भागत सिंग को पेंट कर रहे हैं, इस्पेशली भागत सिंग को इस पर इस देश को है, ना कि सावर करकी. हम तो लड़ेंगे, ये फित्रत है अपनी हस्ती हमारी मिटाना, जालिम हमें आजमाना. जालिम हमें में से पहले कभी ग्रैफिटी नहीं होता था, बॉल्स इस तरिके के स्लोगन वगरे नहीं दिखते हैं, लेकिन सिंस हमारा लाइबरेरी को डेमेज किया गया है, तो लाइबरेरी ही एक जगे नहीं है, जहां पर हम पढ़ते हैं, मतलब हम बॉल्स पर अगर जो लोग हैं, हम तो लिखेंगे ये आदत है अपनी पन्नो को चाहे जलाना राफ्टे से निकल रहा था और जो मैंने इन लोगों को काम करते में देखा एक इन्सानियत के नाते में मैंने सुझा है कि जो मुझे आता है और मुझे जो भी अल्ला ताला ने आर्ट दिये तो इनके साथ मैं भी थोड़ा है करूँ पर जब इन्होंने ब्रश पकड़ा तो ये इतना अमेजिंग लेटरिंग कर रहे थे हमने का प्लीज कल भी आए और नाव हीज़ पार्ट अप दर प्रजेक्ट और हीज़पिंग अस जब पन्ने जलेंगे तो राख तो उड़ेगी राखे समंदर से उठेगी आंधी आँखों में कालिक पड़ेगी बहेगा लहू फिर अश्कों का यानी आँखे शहा भी खुलेगी वो बच्चे वो माएं सर्मा की हवाएं रुक जाएंगी और लड़ेंगी मोहपत के बागों से उठेंगे बागी गुलों में फिर रंगत तएगी मैंने फिर एक ले आउट तयार किया जिसमें मैं अपने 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 तरीके से यहां पर डिपिक्ट करने की कोशिश की फेरे एहम और सारे वहम फिर घुल जाएंगे उस लहू में समंदर छटेगा लहू का और निकलेगा फिर वो सुकू का ठिकाना भगत की जसांदी से आई थी राहत, उस लहू की ही लागत लगेगी फिर चाहे बताना नदी को समंदर, चाहे जूट की लहरें उडाना मस्जिद में न खराबात में कोई, हम किसी थी अमानत में गमकर जगा थी शायद कोई इन में से कफन ठाट के निकले, अब चाहे शवीदों के मजारूं पे आजा दे हैं फैस कहीं न कहीं यहां मुर्दे लोगों को भी कहता है कि तुम भी उठो, उठके आओ, और इन इनकलाबों का साथ दो, इन हक का साथ दो, और यह जालिमों को इस दुन्या से खत्म करें जालिम हमें आजमाना, जालिम हमें आजमाना, जालिम हमें आजमाना